स्वागत है आपका हमारे एक और वीडियो में। आज हम आपके लिए लेके आए हैं Suzuki Gixxer S F one fifty five का review. आज हम डिस्कशन करने वाले हैं कि suzuki ने अपनी जो नई बाइक अभी लॉन्च करी है, इसमें उन्होंने क्या क्या चेंजेस करे हैं। ऐसे इन्होंने कोई मैकेनिकल चेंजेस तो इसमें नहीं करे हैं, लेकिन इन्होंने इसमें कुछ ग्राफिकल चेंजेस करे हैं जो कि आप देख सकते हैं। बाकी मैं आपको पूरी बाइक का ओवरव्यू देता हूँ, आपको मैं इसका डिटेल स्पेसिफिकेशन और इसका डिज़ाइन के बारे में सारा दिखाऊंगा, तो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। तो जैसा कि हम जानते हैं कि suzuki के पास दो मॉडल gixxer के आते हैं अभी जो इन्होंने India में लॉन्च करे हैं। एक तो इनका नेकेड वर्जन है और एक इनका स्पोर्ट्स फेयरिंग वर्जन है। तो अभी हम बात कर रहे हैं स्पोर्ट्स फेयरिंग वर्जन की, जो कि काफ़ी ज़्यादा लोगों की चॉइस बना हुआ है, लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आता है क्योंकि काफ़ी स्पोर्टी है। और कॉम्पिटिशन में अगर देखा जाए तो आर वन फाइव जैसी बाइक इसकी कॉम्पिटिटर है और जो फेयरिंग वाली बाइक है वो India में बहुत कम देखने को मिलती है छोटे सेगमेंट में। तो suzuki की एक वन ऑफ द बाइक है जो कि काफ़ी अच्छी परफॉर्म करती है और काफ़ी अच्छी रिलायबल मोटरसाइकिल आपको मिल सकती है फ्रॉम suzuki. फ्रंट की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे आपको रियर व्यू मिरर देखने को मिलेंगे जो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, काफ़ी सॉलिड हैं। यहाँ पे आपको जो है ट्रांसपेरेंट विंडशील्ड देखने को मिल जाती है, तो ये अपना काम तो कर देती है, छोटी सी है लेकिन इसका काफ़ी ज़्यादा अच्छा यूज़ है। और नीचे देखेंगे तो यहाँ पे आपको ग्लॉसी फिनिश में हेडलाइट के ऊपर अच्छा सा डिज़ाइन देखने को मिल जाता है। और हेडलाइट अगर हम बात करेंगे तो ये ऊपर वाली आपकी हाई बीम की हेडलाइट है, जो ये साइड्स में हेडलाइट दे रखी है, और जो सेंटर में आपकी लाइट है ये वाली आपकी लो बीम की लाइट्स हैं। अगर हम इसके डिज़ाइन की बात करें तो ये काफ़ी अच्छी स्पोर्टी दिखने को मिलती है। यहाँ पे छोटा सा चिन्ह दे रखा है। नीचे अगर आप देखेंगे इसके मड गार्ड को तो ये आपको ग्लॉसी फिनिश में मिलता है जो कि काफ़ी प्रीमियम लगता है। और यहाँ पे इन्होंने suzuki की स्टिकरिंग दे रखी है। फ्रंट सस्पेंशन की बात करें तो यहाँ पे आपको 41 mm का टेलीफोक सस्पेंशन देखने को मिलता है जो कि अपने सेगमेंट में काफ़ी अच्छा है। और सारी बाइक्स में जो इस कैटेगरी की हैं आपको ऐसे सस्पेंशन देखने को मिलेगा। फ्रंट टायर की अगर मैं बात करूँ तो इसमें आपको हंड्रेड बाई एटी का सेवनटीन इंचेस का ट्यूबलेस टायर मिलता है। ये जो अलॉय व्हील दिया हुआ है सेवनटीन इंचेस का, और यहाँ पे आपको नियॉन की स्टिकरिंग दे रखी है जो कि काफ़ी अच्छी दिखती है। बात करें अगर हम इसके ब्रेक्स की तो इसमें आपको फ्रंट में टू सिक्सटी सिक्स एम एम की डिस्क ब्रेक देखने को मिलती है, जो कि डुअल पिस्टन कैलिपर के साथ आती है। रियर की अगर हम बात करें तो रियर में आपको जो है स्विंग आर्म मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को मिलता है जो कि काफ़ी अच्छा है। और अगर हम टायर की बात करें तो इसमें आपको one forty by sixty R seventeen inches का टायर देखने को मिलता है। सेवनटीन इंचेस का इसमें भी अलॉय दे रखा है और यहाँ पे आपको नियॉन की स्टिकरिंग दे रखी है। काफ़ी वाइट टायर है, काफ़ी अच्छी आपको ये ग्रिप प्रोवाइड करेगा क्योंकि ये रेडियल टायर है। डिस्क की अगर बात करें तो इसमें आपको पीछे टू ट्वेंटी एम एम की डिस्क ब्रेक देखने को मिलती है और पीछे आपको जो है सिंगल पिस्टन वाला कैलिपर देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको मफलर दिया गया है जो कि आपकी डस्ट वगैरह से आपकी प्रोटेक्शन करेगा। और अब बात करते हैं हम इसके ओवरऑल डिज़ाइन की। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि suzuki ये जो बाइक है इसके डिज़ाइन में इन्होंने ग्राफिक्स में थोड़े बहुत चेंजेस कर रखे हैं। यहाँ पे आपको जो ग्राफिक्स देखने को मिल रहे हैं ये पुरानी वाली Suzuki Gixxer SF से अगर आप कंपेयर करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा इन्होंने चेंजेस कर रखे हैं और ये काफ़ी ज़्यादा अपीलिंग और आई प्लीजिंग लग रही है। मेरे को तो पर्सनली काफ़ी अच्छी लग रही है। और बात करें अगर हम इसकी सीट्स की तो ये आपको स्प्लिट सीट देखने को मिलती है, जो कि काफ़ी कंफर्टेबल suzuki ने बनाई हुई है अपने सेगमेंट में। इसके सेगमेंट में जितने भी मोटरसाइकिल्स आती हैं जो स्पोर्ट्स में हैं, जैसे यामाहा की अगर मैं आर वन फाइव की बात करूँ तो उसकी सीट्स इतनी कंफर्टेबल नहीं है, के टी एम की सीट्स इतनी कंफर्टेबल नहीं है, बट हाँ suzuki gixxer SF की सीट काफ़ी आपको कंफर्टेबल मिलने वाली है। जैसा कि आप देख सकते हैं suzuki ने अपनी ब्रांडिंग कर रखी है, और नीचे इन्होंने जो कॉइल दे रखा है उसमें भी इनकी ब्रांडिंग है। इनके साइड में जो ग्राफिक्स हैं आप ये देख सकते हैं, इन्होंने एस एफ gixxer की ब्रांडिंग भी अपने फेयरिंग पे दे रखी है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है। फ्रंट से अगर देखें तो काफ़ी ज़्यादा स्पोर्टी बाइक देखने को मिलती है। और अगर इसका हम साइड प्रोफाइल चेकआउट करें तो ये भी बहुत अच्छा है। टैंक की अगर मैं बात करूँ तो देखिए इसमें आपको डुअल शेड में आपको टैंक देखने को मिलता है। टैंक आपका इसको इसमें 12 लीटर का मिलता है। और अगर मैं यूज़र एक्सपीरियंस की बात करूँ तो जो इसके अभी तक यूज़र्स हैं वो बोलते हैं कि ये 45 के एम पी एल तक की आपको माइलेज दे देती है, बट कंपनी कहीं ना कहीं 62 के एम पी एल क्लेम करती है। बट अगर हम रियल वर्ल्ड की बात करें तो थोड़ी सी आपको कम देखने को मिलेगी, लेकिन इस सेगमेंट में ठीक है माइलेज। इस बाइक की डायमेंशन की अगर बात करें तो इसकी लेंथ 2050 एम एम की है, इसकी विड्थ जो है वो सेवन एटी फाइव एम एम की है, हाइट 1085 एम एम की है और ग्राउंड क्लियरेंस की अगर बात करें तो 160 एम एम की आपको देखने को मिल जाती है। सीट हाइट इसकी 780 एम एम की है, जो कि काफ़ी अच्छी है। एज यूजुअल मैं आपको यही बोलता हूँ कि 780 टू 790 एम एम की जो सीट हाइट होती है वो काफ़ी अच्छी होती है किसी भी राइडर के लिए, राइड करने के लिए मोटरसाइकिल, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। जो इस बाइक में चेसेस दे रखे हैं वो सिंगल डाउन ट्यूब वाले दे रखे हैं। व्हील बेस की अगर हम बात करें तो इसमें आपको 1330 एम एम का इसमें व्हील बेस मिल जाता है और ओवरऑल इस बाइक का वेट आपका 148 के जीज़ का है। इंजन स्पेसिफिकेशन की अगर मैं बात करूँ तो इसमें आपको 154.9 सीसी का single cylinder air cooled four stroke engine मिलता है, जो 14.6 bhp की पावर जनरेट करके देता है 8000 आरपीएम पे और 14 Nm का टॉर्क जनरेट करता है 6000 आरपीएम पे। बी एस सिक्स कंप्लाइंट ये इंजन है आपका और ये आपका five speed manual gear box के साथ आता है। पीछे से अगर मैं दिखाऊं आपको तो इसमें देखिए पीछे ग्रैब रेल दे रखे हैं और आपको इसमें एलईडी की टेल लाइट देखने को मिलती है। यहाँ पे आपको हेलोजन के इंडिकेटर्स देखने को मिलते हैं और यहाँ पे आपको नंबर प्लेट की जगह मिलती है जो कि एलईडी की लाइट के साथ आती है। suzuki की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। साथ के साथ अगर हम इसके मफलर की बात करें तो देखिए इसमें जो एग्जॉस्ट मिलता है डुअल बैरल एग्जॉस्ट आपको देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छी साउंड प्रोड्यूस करता है और इसमें भी आपको काफ़ी ज़्यादा क्रोम दे रखा है, तो काफ़ी ज़्यादा ये दिखने में अच्छा लगता है। suzuki की gixxer में अभी जो वेरियंट आ रहा है वो सिंगल चैनल एबीएस के साथ ही आ रहा है। इसमें आपको अभी डुअल चैनल का कोई ऑप्शन नहीं मिलता। हैंडल बार इसमें आपको क्लिप ऑन देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी का suzuki ने प्रोवाइड किया है। काफ़ी अच्छी इसमें फिट एंड फिनिश देखने को मिलती है। बात करें अगर हम इसके क्लच और ब्रेक लीवर की तो ये भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी के आपको देखने को मिलते हैं। स्विच गियर्स में suzuki ने कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया है। काफ़ी अच्छी फील आती है जब हम उनको यूज़ करते हैं। बात करें अगर हम इसके राइट साइड में तो यहाँ पे आपको जो है फ्रंट डिस्क ब्रेक ऑयल देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको ऑन ऑफ का किल स्विच देखने को मिलता है और जो इसके स्विच गियर्स हैं वो काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी के जो है suzuki ने दे रखे। कुछ इस तरीके की suzuki की चाबी देखने को मिलती है। इसको हम एक बार ऑन करके देखेंगे तो ये आपको पूरा डिजिटल कंसोल देखने को मिलता है। suzuki ने पूरा डिजिटल दिया है, इसमें कहीं पे भी कुछ भी एनालॉग इन्फॉर्मेशन आपको देखने को नहीं मिलती। और बात करें अगर हम इसमें आपको क्या क्या फीचर मिलते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको एबीएस की लाइट देखने को मिलती है, यहाँ पे आपको न्यूट्रल की लाइट देखने को मिलती है, यहाँ पे आपको टर्न सिग्नल देखने को मिलते हैं। एक बार मैं आपको इसको ऑन ऑफ करके दिखाता हूँ।
यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको वार्निंग लाइट दिखती है, यहाँ पे आपको जो है आरपीएम की लाइट दिखती है, इस साइड में आपको इंजन ऑयल की लाइट दिखती है और यहाँ पे इन्फॉर्मेशन की लाइट आपको आएगी। बात करें अगर इस मीटर में क्या क्या इन्फॉर्मेशन दी जाती है तो इसमें आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे आपको जो है आरपीएम की दी जाती है, यहाँ पे आपको स्पीडोमीटर का दिया जाता है, यहाँ पे आपको गियर पोजीशन इंडिकेटर दिया गया है, यहाँ पे आपको दो ट्रिप मीटर दिए गए हैं। suzuki ने इसमें आपको स्मार्ट कनेक्ट का फीचर दे रखा है, जो इनकी ऐप है जिसके थ्रू आप अपने मोबाइल को इसके कंसोल के साथ कनेक्ट कर सकते हैं और वहाँ पे आपको सारी रियल टाइम नोटिफिकेशन आएंगी आपके फ़ोन की, जैसे आपकी फ़ोन कॉल्स, आपके एसएमएस, आपके फ़ोन की बैटरी कितनी रिमेनिंग है और मल्टीपल इन्फॉर्मेशन आप अपने फ़ोन के थ्रू इस मीटर में देख सकते हैं। काफ़ी अच्छा फीचर जो है suzuki ने दे रखा है। ये आपको तीन कलर्स में मिलेगी, एक तो है मेटेलिक ट्राइटन ब्लू जो कि आप देख सकते हैं ये वाला कलर है, दूसरा है ग्लास स्पार्कल ब्लैक, तीसरा है मेटेलिक सोनिक सिल्वर। तीनों ही कलर काफ़ी बेहतरीन देखने को मिलते हैं। प्राइसिंग अगर हम बात करें तो प्राइस इसकी स्टार्ट हो जाती है one lakh thirty four thousand eight hundred से लेके जो कि जाती है one lakh forty five thousand five hundred तक एक्स शोरूम दिल्ली। डिपेंड करता है इसके एडिशंस पे, जैसे एक है स्टैंडर्ड एडिशन और एक है राइड कनेक्ट एडिशन। तो अगर आपको ये बाइक चेकआउट करनी है तो अपने नियरेस्ट suzuki के शोरूम पे जाके आप इसको देख सकते हैं और एक्सपीरियंस कर सकते हैं, टेस्ट राइड भी ले सकते हैं। और अगर आपको हमारी वीडियोज़ पसंद आती हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम आगे भी आपके लिए ऐसे ही वीडियोज़ लेके आते रहें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।